हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों कैसे हो? आई होप कि आप तैयारी घर पे अच्छे से कर रहे होंगे, क्योंकि आ, आपको पता है कि लॉकडाउन की वजह से कुछ भर्तियां नहीं निकली थी और आप तैयारी घर पे ही कर पा रहे होंगे। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों को बड़ी खुशखबरी देने वाला हूं। आप लोगों का हुआ इंतज़ार ख़त्म। आखिरकार लॉकडाउन जब से ऑन होने लगा है तब से कुछ वैकेंसियों के नोटिफिकेशन आने शुरू हो चुके हैं। तो दोस्तों आज हम प्राइमेट सॉरी आज हम बात करेंगे आ, सरकारी लिमिटेड भर्ती के ऊपर, और इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन, लेटेस्ट नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। खुद स्वयं भी देख सकते हैं, आपको फॉर्म फिल करना भी दिखाएंगे कैसे आप इसमें फॉर्म फिल करेंगे। तो दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं यूरेनियम जो कॉरपोरेट ऑफ इंडिया लिमिटेड है, जो कंपनी के बारे में आप अच्छे से जानते होंगे, खनिज विभाग से रिलेटिव है। इसमें दसवीं बारहवीं पास स्टूडेंटों को मौका मिला है। तो दोस्तों अगर आपके पास ये क्वालिफिकेशन है तो आप देखिएगा पूरा नोटिफिकेशन, मैं आपके सामने पूरे नोटिफिकेशन की चर्चा करने वाला हूं। तो चलिए दोस्तों बिना समय गवाए शुरू करते हैं आज की इस वैकेंसी के बारे में। इससे पहले आपको बता दें, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, जैसे जो भी स्टूडेंट न्यू स्टूडेंट है तो हमारे चैनल को कर लीजिएगा सब्सक्राइब और बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, आने वाले लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं यूरेनियम्स कॉरपोरेट ऑफ इंडियन के बारे में। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसकी लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो दोस्तों लेटेस्ट ओपनिंग इसकी होने वाली है, जो अट्ठारह तारीख से इसकी ओपनिंग हो जाएगी, यानी कि आज से ओपनिंग हो गई। मैं आपको फॉर्म फिल करके दिखाऊंगा कैसे फिल करेंगे, रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे। अब हम बात करें लेटेस्ट लास्ट तारीख इसकी 22 मई तक आप इसमें अपना फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो दोस्तों इसमें कुछ वैकेंसियां हैं, अप्रेंटिस की भी हैं और परमानेंट जॉब की भी है। तो यानी कि आप चाहे तो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके पता कर सकते हैं, पर मैं आपको सबसे पहले इसके ऑफिशियली नोटिफिकेशन पे लेके चलता हूँ, फिर बात करेंगे फॉर्म फिल करने के बारे में। तो दोस्तों यूरेनियम कॉरपोरेट इंडियन के बारे में आपने नाम सुना होगा अच्छे से, काफ़ी अच्छी कंपनी है। जैसे एनसीएल की बात करें तो इसमें कई बार पिछले दिनों में इसकी वैकेंसी भी निकली थी। तो ये अलग अलग संस्थाएं हैं। इसकी ओपनिंग 18 तारीख यानी कि आज से इसकी ओपनिंग हो चुकी है और आप इसमें 22 मई तक आप आवेदन कर पाएंगे। तो यहाँ पे देखिएगा जो पोस्ट हैं कोड वाइज, तो यहाँ पे पोस्टों के अनुसार कैटेगरीज भी निर्धारित की गई है, क्वालिफिकेशन भी निर्धारित की गई है, तो अपनी क्वालिफिकेशन के अनुसार देख सकते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल बीएससी वाले स्टूडेंटों की यहाँ पे डिमांड की गई है।
इसी दौरान आप मैट्रिक पास दसवीं बारहवीं स्टूडेंटों की बात करें तो यहाँ पे वो भी देख सकते हैं। अब बात करें S C S T categories, general categories, तो यहाँ पे 52 के पोस्टें हैं total general, O B C, S C और एस टी कैटेगरीज की। तो दोस्तों ये जो मैं आपको भर्ती के बारे में अपडेट दे रहा हूँ ये सारी परमानेंट भर्तियाँ हैं। अब बात करें अप्रेंटिस के लिए, आपको यहाँ पे अप्रेंटिस की भी कुछ पोस्टें दिखेगी जिन पे आप लोग अप्रेंटिस के अनुसार दसवीं बारहवीं पास वाले स्टूडेंट 60% या 55% तक यानी कि 55% तक नंबर हैं आपके क्वालिफिकेशन दसवीं बारहवीं में, तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। तो दोस्तों ये हुई इसकी थोड़ी सी क्वालिफिकेशन के बारे में जानकारी। आपको बता दें इसमें दसवीं बारहवीं ये first of code first code बारहवीं बी एस सी वाले स्टूडेंटों के लिए। फिर बाकी पोस्टें जो भी है, जैसे बात करें दसवीं की है, बारहवीं की है, मैथमेटिक्स से है, तो कुछ बेसिक ही लैंग्वेज लोकल लैंग्वेज का ज्ञान होना ज़रूरी है, तो ये ऐसा आपके पास होना ज़रूरी है। तो दोस्तों ये है इसकी पोस्टों के बारे में विवरण। अब हम बात करें सैलरी के बारे में। स्टार्टिंग में आपको जो परमानेंट जॉब है उनकी सैलरी की बात करें उनतीस हज़ार से उनतालीस या तैंतीस हज़ार तक सैलरी होगी। बाकी हम बात करें अप्रेंटिस वाले स्टूडेंटों के लिए, तो दोस्तों आपको वन ईयर का अप्रेंटिस करना होगा। अप्रेंटिस करने के बाद आपको एग्रीमेंट जो बीस रुपये का एग्रीमेंट फिल करना होगा, वो फिल करने के बाद आपको उसमें ट्रेनिंग दी जाएगी। ट्रेनिंग के अनुसार फिर आपको जॉब मिलेगी। यहाँ पे आपके सामने पूरा प्रोसेसर लिखा हुआ है, आप खुद स्वयं भी देख सकते हैं। यानी कि दोस्तों आप ट्वेंटी रुपीज़ का जो एग्रीमेंट होगा कंपनी के ज़रिए आपको दिया जाएगा, जिसमें वन ईयर का अप्रेंटिस इंक्लूड किया जाएगा। बाकी फिर फोर इयर्स तक आपको उसमें काम करना होगा, फिर उसके बाद आपको परमानेंट नौकरी दी जाएगी। तो दोस्तों ये है इसका विवरण। अब बात करें जो स्टूडेंट एग्ज़ाम देके नौकरी करेंगे उनके लिए क्या प्रोसेस होगा। तो दोस्तों 120 नंबर का पेपर होगा, जहां पे जनरल, जीके, रीजनिंग, जो भी आपके न्यूमेरिकल सिस्टम जो सब्जेक्ट है उनके अनुसार क्वेश्चंस होंगे। तो दोस्तों 40 क्वेश्चन तो करीबन जो बेसिक ही मैथमेटिक्स, जनरल, जीके वगैरह होगी उनके क्वेश्चंस आएंगे। 80 क्वेश्चंस आपके आएंगे जो आपके नेम, जो आपकी जनरल नॉलेज के यानी कि आपकी जो सब्जेक्ट है उससे रिलेटिव आपके क्वेश्चंस होंगे। जो आपकी जैसे बात करें मैथमेटिक्स, फिजिक्स वगैरह उनके क्वेश्चंस होंगे 80 क्वेश्चंस। अब हम बात करें ये सारे क्लियर करने के बाद एप्लीकेशन फ़ीस की। तो दोस्तों एप्लीकेशन फ़ीस ओबीसी और जनरल कैटेगरी को पाँच सौ रुपये देना होगा, जबकि एससी, एसटी और महिला को किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं देना होगा। आप इसे ऑनलाइन भी जमा करवा सकते हैं, डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग, किसी भी ज़रिए से आप इसे जमा करवा सकते हैं।
आवेदन करने का अंतिम तारीख हमने बताई दी आपको, बाईस मई से पहले आप इसमें आवेदन करवा सकते हैं। और इसमें बात करें आयु सीमा की तो आपको बता दें कि 35 वर्ष मैक्सिमम इसमें मांगी गई, यानी कि 18 से 35 वर्ष तक के छात्र इसमें आवेदन कर सकते हैं। वो S C S T categories के अनुसार इंक्लूड की जाएगी। तो दोस्तों ये है इसका पूरा नोटिफिकेशन, आप खुद स्वयं इसके बारे में जानकारी ले सकते हैं। इस नोटिफिकेशन का पूरा लिंक आपको हमारे यूट्यूब चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया जाएगा। अब बात करें आवेदन कैसे करेंगे, तो दोस्तों आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा। जाने के बाद आपको सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करना होगा। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपके पास इसकी मेल आईडी और या फिर आपका मोबाइल नंबर होना ज़रूरी है। तो आपको यहाँ पे देख सकते हैं इसकी ऑफिशियली वेबसाइट का ये ज़रा सा लिंक आप मेरे सामने है, जिसमें आपके सामने आप यहाँ पे देख सकते हैं इसके प्रारूप के अनुसार यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है numbers, login ID, password, image और जो भी आपका आईडी है, ईमेल आईडी, वो ज़रूरी होना ज़रूरी है। तो यहाँ पे ये थोड़ा बेसिक इसके प्रोसेसर के अनुसार जो रूल्स हैं फॉर्म फिल करने के वो यहाँ पे दिए हुए हैं, यानी कि फ़ोटो सिग्नेचर होना ज़रूरी है और जेपीजी में या पीडीएफ फॉर्म में होना ज़रूरी है, तभी आप इसमें सबमिट कर पाएंगे। तो दोस्तों ये है इसका विवरण। अब यहाँ से आप कंपनी के रूल के अनुसार तो यहाँ पे आप इसको यस कीजिएगा। यस करने के बाद आप यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं। तो आई होप कि आप सभी इसे पहली बार लॉगिन कर रहे होंगे। तो दोस्तों आपको बता दें कि ये अभी तक लॉगिन यानी कि आवेदन नहीं हो रहा। तो ये यहाँ पे लिखा हुआ है 18 मई, यानी कि 18 मई से ये शुरू हो जाएगा। तो करीबन शाम के 5 बजे तक ये ऑनलाइन होना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों इसके ऊपर एक बार फिर से वीडियो बनाएंगे। अगर आप लोग कमेंट में डिमांड करते हैं कि फॉर्म फिल करने का आ, वीडियो बनाएं तो हम आपको ज़रूर इसके बारे में अपडेट करेंगे। तो दोस्तों अगर ज़्यादा कमेंट होंगे तो हम आपकी ज़रूर मदद करेंगे और इससे रिलेटिव अगर थोड़ी बहुत दिक्कत आपको आएगी तो हम आपको एक बार रिपीट करके बता देंगे। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ एक बार अपने मन से और दिल से लाइक कीजिएगा, शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स वगैरह को। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद दोस्तों।